Hello everyone, welcome to the the President online classes. आज हम लोग इस वीडियो लेक्चर में डाटा हैंडलिंग में थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे और वो क्या पढ़ेंगे आज देखिए। आज हम लोग पढ़ेंगे बार ग्राफ के बारे में। हम लोग पिछले वीडियो लेक्चर में पिक्टोग्राफ को कंप्लीट किए थे, पिक्टोग्राफ जिसमें हम लोग किसी भी डाटा को पिक्चर के रूप में रिप्रेजेंट करते थे और या तो किसी भी पिक्चर को, पिक्टोग्राफ को कैसे डाटा इंटरप्रेट करते थे वो हमने दो वीडियो लेक्चर में कवर किया। आज पढ़ेंगे बार ग्राफ। तो सबसे पहले समझिए बार ग्राफ क्या होता है। बार ग्राफ भी सिंपल डाटा को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। अलग अलग ये सब तरीका है। ये जितने भी ग्राफ हम लोग पढ़ रहे हैं, चाहे वो पिक्टोग्राफ है या बार ग्राफ है, वो सब अलग अलग तरीके का एक रिप्रेजेंटेशन है। सेम डाटा को ही अलग अलग तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो बार हम लोग किसको बोलते हैं? आप देखते होंगे जो आयरन का जो रॉड होता है, रेक्टेंगुलर शेप में जो होता है, रेक्टेंगुलर शेप में, उसी को हम लोग बार बोलते हैं। तो वहीं से इस नाम को लिया गया बार ग्राफ, क्योंकि उसी के जैसा ये ग्राफ देखने को मिलता है। ठीक है, उसी के जैसा देखिए ये सब दिख रहा है रेक्टेंगल टाइप का, तो इस कारण इसका नाम बार ग्राफ दे दिया। अब देखिए इस बार ग्राफ से हम लोग डाटा को कैसे हम लोग निकालते हैं, कैसे इंटरप्रेट करेंगे वो पढ़ेंगे, और फिर नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग किसी भी डाटा को कैसे बार ग्राफ में कन्वर्ट करेंगे वो देखिए। तो ये जो डाटा दिया है, नीचे जो है आपका दिया है और नंबर ऑफ बुक्स रीड, यानी, और इधर दिया है नंबर ऑफ स्टूडेंट, यानी कितने स्टूडेंट कितने बुक्स को रीड कर रहे हैं उसी का ये डाटा है। मतलब यहाँ देखिए पहला जो है एक से पाँच, एक से पाँच कहाँ तक है, दस, इसका देखिए हाइट जो है दस तक है, यानी कह सकते हैं कि जो दस स्टूडेंट हैं वो टोटल एक से पाँच बुक्स पढ़ते हैं। उसी तरीके से छः से दस बुक्स पढ़ने वाले की संख्या कितना है, यहाँ देखिए आठ है। तो जितना ज़्यादा हाइट उसी को वो रिप्रेजेंट करेगा डाटा को। ग्यारह से पंद्रह बुक पढ़ने वाले कितने लोग, तो ग्यारह से पंद्रह वाले का हाइट देखिए ग्राफ का जो हाइट है छः है, यानी ग्यारह से पंद्रह पढ़ने वाले का लोग की संख्या कितनी है, सिक्स। ठीक है, उसी तरीके से पंद्रह से बीस, पंद्रह से बीस बुक्स पढ़ने वालों की संख्या कितना है, दस से एवं, यानी दस और बारह के बीच में है। तो दस और बारह के बीच में मतलब ग्यारह, ग्यारह कह सकते हैं। फिर पच्चीस से तीस बुक पढ़ने वालों की संख्या है दो और चार के बीच में है, यानी यानी ये तीन हो जाएगा।
ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग डाटा निकालेंगे और जैसा क्वेश्चन पूछेगा उस तरीके का हम लोग जवाब देंगे। तो कहता है पहला question, how many students have read less than eleven books, यानी ग्यारह से कम बुक्स पढ़ने वाले कितने स्टूडेंट हैं। तो देखिए ग्यारह से पंद्रह, ग्यारह से ग्यारह से कम, तो ग्यारह से कम कौन सा है, छः से दस भी है और एक से पाँच भी है। तो छः से दस वालों की संख्या कितना है, आठ है, और एक से पाँच वालों की संख्या दस, तो आठ प्लस दस कितना, अट्ठारह। तो हम लोग कह सकते हैं कि ग्यारह से कम बुक्स पढ़ने वालों का संख्या कितना है, अठारह है। ठीक है, तो देखिए हम लोग कैसे ग्राफ से डाटा को निकाल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many students have read fifteen to twenty books, पंद्रह से बीस बुक पढ़ने वालों का संख्या कितना है। तो पंद्रह से बीस यहाँ देखिए, तो पंद्रह से बीस वाला ग्राफ जो है उसका हाइट है दस और बारह के बीच में, मतलब ग्यारह। तो हम लोग कह सकते हैं कि पंद्रह से बीस बुक पढ़ने वाले लड़कों की संख्या ग्यारह, स्टूडेंट की संख्या ग्यारह है। Question number third, question number third है, how many students have read twenty five to thirty books, यानी पच्चीस से तीस बुक्स पढ़ने वाले कितने स्टूडेंट हैं। तो देखिए पच्चीस से तीस पढ़ने वाले ग्राफ जो है वार का है, उसका हाइट जो है कितना है, दो और चार के बीच में, दो और चार मतलब तीन। तो हम लोग कह सकते हैं कि पच्चीस से तीस बुक पढ़ने वाले स्टूडेंट्स का संख्या सिर्फ तीन है। ठीक है, नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, how many students have read more than fifteen books, यानी पंद्रह से ज़्यादा पर बुक्स पढ़ने वाले का संख्या कितना है। तो देखिए पंद्रह से ज़्यादा मतलब ये वाला ग्राफ और ये वाला ग्राफ, पंद्रह से ज़्यादा, पंद्रह तक नहीं, पंद्रह से ज़्यादा, तो ये दो ग्राफ आ जाएगा, दो। तो ये ये देखिए इसका तो हो गया ग्यारह और ये जो है तीन, तो ग्यारह प्लस तीन कितना, पंद्रह। तो हम कह सकते हैं पंद्रह से ज़्यादा बुक्स पढ़ने वाले स्टूडेंट की संख्या पंद्रह है। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग बार ग्राफ से भी डाटा को हम लोग निकाल सकते हैं। तो जिस बार का जितना ज़्यादा हाइट होगा वही डाटा को रिप्रेजेंट करेगा। जैसे ये वाला बार का हाइट दस तक था तो इस दस को रिप्रेजेंट कर रहा है, इसका हाइट आठ है तो आठ को रिप्रेजेंट करेगा, ग्यारह से पंद्रह वाले का हाइट छः है तो छः को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, तो इसमें हाइट से हम लोग डाटा को निकालेंगे। सेकेंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकेंड क्वेश्चन है नंबर ऑफ स्टूडेंट और स्पोर्ट, यानी इसमें टोटल चार अलग अलग स्पोर्ट हैं और उस और स्टूडेंट के बीच का ग्राफ बनाया, वार ग्राफ बनाया है। तो देखिए क्रिकेट, क्रिकेट खेलने वाले स्टूडेंट की संख्या कितना है, तो क्रिकेट खेलने वाला यानी हाइट इसका देखिए पंद्रह, तो हम लोग कह सकते हैं कि पंद्रह स्टूडेंट हैं जो कि क्रिकेट खेलते हैं। उसी तरीके से बैडमिंटन, बैडमिंटन वाले का हाइट देखिए कितना है, ट्वेंटी फाइव तक, तो हम लोग कह सकते हैं कि ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स जो है वो क्या खेलते हैं, बैडमिंटन खेलते हैं।
उसी तरीके से चेस खेलने वालों की संख्या कहाँ तक है, देखिए हाइट इसका, इसका हाइट जो है दस तक है, यहाँ दस है ना तो दस तक है, यानी दस स्टूडेंट जो है चेस खेलते हैं। फुटबॉल वालों की संख्या देखिए कहाँ है, पंद्रह तक है, यानी पंद्रह, तो हम लोग कह सकते हैं पंद्रह स्टूडेंट ऐसे हैं जो फुटबॉल खेलते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन देखिए कहता है which sport is liked by maximum student, तो सबसे ज़्यादा कौन से खेल को स्टूडेंट ने लाइक किया। तो देखिए जिसका हाइट सबसे ज़्यादा वही सबसे ज़्यादा लाइक, तो यानी बैडमिंटन, बैडमिंटन को टोटल ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट, तो कह सकते हैं कि बैडमिंटन को सबसे ज़्यादा स्टूडेंट्स ने लाइक किया। फिर इसे पूछें सेकेंड क्वेश्चन कि सबसे कम किस स्पोर्ट्स को लाइक किए, तो यहाँ देखिए सबसे कम हाइट किसका है, चेस का, तो हम लोग कह सकते हैं चेस जो है उसको सबसे कम स्टूडेंट्स यानी टोटल कितना, दस, सिर्फ दस स्टूडेंट्स ने लाइक किया है। अगर पूछें कि टोटल कितने स्टूडेंट्स स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किए, टोटल कितने स्टूडेंट, तो क्रिकेट में पंद्रह, क्रिकेट में पंद्रह, बैडमिंटन में पच्चीस, चेस में दस और फुटबॉल में पंद्रह। तो सबको ऐड कर दीजिए, पंद्रह पंद्रह तीस, तीस और दस चालीस, चालीस और पच्चीस सिक्सटी फाइव, यानी टोटल सिक्सटी फाइव स्टूडेंट्स ने इन सारे स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किया। तो देखिए इस ग्राफ को सिर्फ देख के हम लोग डाटा निकाल रहे हैं, कितना इजी है, बहुत इजी है। तो किसी भी बार ग्राफ से डाटा को इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए बस उसका हाइट देखिए, वो किस हाइट तक जा रहा है, वो किस नंबर के नंबर तक गया है, उसी नंबर को वो रिप्रेजेंट करेगा, वही इन्फॉर्मेशन आपका है। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग डाटा दिया हुआ होगा उससे बार ग्राफ कैसे बनाएंगे, क्या-क्या नियम है और क्या-क्या रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं बार ग्राफ में, वो हम लोग सीखेंगे। जैसे हम लोग थोड़ा सा एक देख लेते हैं कि जैसे एक छोटा सा नियम है बार ग्राफ के अंदर कि जब भी आप बार ड्रॉ करते हैं तो ये जो डिस्टेंस है, दो कंजेक्यूटिव बार्स के बीच का डिस्टेंस हमेशा और हमेशा सेम होना चाहिए। ये नहीं कि यहाँ का डिस्टेंस कुछ और हो, यहाँ का डिस्टेंस कुछ और हो। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में ये हम लोग देखेंगे, सारे रूल्स को देखेंगे बार ग्राफ के लिए। ठीक है, थैंक यू।